जय जय श्री राधा कृष्णा, श्री वृंदावन धाम की जय। आइए आप और मैं आज दर्शन करते हैं वृंदावन धाम के और मानसिक रूप से परिक्रमा करते हैं श्री कृष्ण जी और राधा जी की लीला स्थली वृंदावन धाम की। श्री कृष्ण जी ने बाल अवस्था में वृंदावन में सैकड़ों लीलाएं की और आज भी वो लीलाएं यहाँ पर होती हैं, ऐसा माना जाता है। वृंदावन धाम में निरंतर बदलाव होता रहता है। यहाँ पर कई मंदिरों को तोड़ा गया और फिर से बनाया गया, लेकिन ये वृंदावन की रज और यमुना नदी आज भी अपने पुराने वास्तविक रूप में है। तो चलिए राधे राधे बोलकर हम आरंभ करते हैं श्री वृंदावन धाम की परिक्रमा। हम अपनी परिक्रमा आरंभ करते हैं इस्कॉन मंदिर से थोड़ा पहले रमन रेती पुलिस चौकी के पास परिक्रमा मार्ग से। परिक्रमा आरंभ करने के स्थान पर दंडवत प्रणाम करके वृंदावन की रज को अपने माथे से लगाया जाता है। काली दह, श्री बांके बिहारी जी मंदिर, चीर घाट, ये सभी प्रमुख स्थान इसी परिक्रमा मार्ग पर आते हैं और इस परिक्रमा मार्ग पर दर्शन होते हैं ठाकुर जी के प्रति अटूट श्रद्धा रखने वाले भक्तों के। श्री Radha Krishna नाम का जप करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और कुछ ही समय में हम पहुंच जाते हैं भक्ति वेदांत हॉस्पिटल के सामने राधा निवास श्री हित राधा Keli kunj. यहाँ दर्शन करते हैं श्री प्रेमानंद जी महाराज के आश्रम के और आगे बढ़ते हैं अपने परिक्रमा मार्ग पर। परिक्रमा मार्ग की कुल लंबाई लगभग बारह किलोमीटर है और आप दो घंटे में अपनी परिक्रमा पैदल पूरी कर लेते हैं। अब हम पहुंच गए हैं इस्कॉन गौशाला के सामने, जहां पर आप गौ माता की सेवा कर सकते हैं। श्री धाम वृंदावन की परिक्रमा मन को सुख देने वाली और मन चाहा फल देने वाली है। परिक्रमा मार्ग पर अब हम पहुंच गए हैं काली दह मंदिर। ये केली कदम वृक्ष है जो कि लगभग पांच हजार साल से भी ज्यादा पुराना है और श्री कृष्ण जी के पैरों के निशान के पास ये वो स्थान है जहां पर श्री कृष्ण जी ने कालिया नाग का मर्दन किया था। यहाँ पर कालिया मर्दन लीला वर्णित है। उस समय पर यमुना जी इस कदम वृक्ष तक आती थी और आज भी पिछले वर्ष कई सालों के बाद यमुना जी अपने वास्तविक आकार में आई और इस वृक्ष को छूकर गई।
परिक्रमा मार्ग पर आगे बढ़ते हुए हम पहुंच जाते हैं प्राचीन मदन मोहन जी मंदिर पर। ये एक ऊंचे टीले पर बना हुआ है और वृंदावन का एक प्राचीन मंदिर है। मंदिर बहुत ही भव्य बना हुआ है, हालांकि मुगलों द्वारा इसे भी तोड़ने का प्रयास किया गया था। मदन मोहन मंदिर के पीछे ही बनी हुई है श्री सनातन गोस्वामी पाद जी की भजन कुटी। यहाँ पर हर समय मधुर कीर्तन चलता रहता है और मदन मोहन मंदिर की सीढ़ियों से ही रास्ता जाता है श्री सनातन गोस्वामी पाद जी की समाधि स्थल की ओर। वृंदावन की धरती पर समय समय पर कई साधु संत महात्मा आए और यहाँ पर रहकर उन्होंने श्री Radha Krishna गुणगान किया। चलिए हम परिक्रमा मार्ग पर आगे बढ़ते हैं और यहाँ से रास्ता जाता है श्री बांके बिहारी जी मंदिर की ओर। Vrindavan परिक्रमा मार्ग पर प्रभु दर्शन के साथ साथ यहाँ पर बैठकर भोजन करने की, खरीदारी करने की, विश्राम करने की सभी व्यवस्थाएं हैं। श्री बांके बिहारी जी मंदिर और उसके साथ ही श्री राधा वल्लभ जी मंदिर, दोनों ही मंदिर वृंदावन के प्रमुख मंदिर हैं और यहाँ पर दर्शन करने के लिए हर रोज हजारों लाखों श्रद्धालुओं का मेला लगा रहता है। इन मंदिरों में दर्शन करने में काफी समय लगता है, तो परिक्रमा से पहले या परिक्रमा के बाद भी आप यहाँ के दर्शन कर सकते हैं। बांके बिहारी जी मंदिर की एंट्री के सामने ही है यमुना जी का किनारा। श्री धाम वृंदावन के दर्शन यहाँ की परिक्रमा करने के लिए आप अपनी मर्जी से नहीं आ सकते। ठाकुर जी की कृपा होती है तो ही आप वृंदावन धाम के दर्शनों के लिए आते हैं। अधिकतर श्रद्धालु वृंदावन धाम आते हैं, मंदिरों के दर्शन करते हैं और परिक्रमा किए बिना ही चले जाते हैं। और अगर आपने भी ये परिक्रमा नहीं की है तो एक बार आप ये परिक्रमा अवश्य करें, ये बहुत ही आनंद देने वाली है। और अब हम पहुंच गए हैं महाप्रभु जी की बैठक पर। इसे इमली तला मंदिर भी कहा जाता है। मंदिर की दीवारों पर चैतन्य महाप्रभु जी के साथ साथ श्री कृष्ण जी, राधा जी की लीलाओं को बहुत ही सुंदर तरीके से दर्शाया गया है। बताया जाता है कि वृंदावन में लगभग पाँच हजार से भी ज्यादा मंदिर हैं और सभी मंदिरों के बारे में विस्तार से बताना इस व्लॉग में संभव नहीं है। यही वो इमली का वृक्ष है, इसके नीचे बैठकर चैतन्य महाप्रभु जी ने भगवान का संकीर्तन किया था।
इस व्लॉग को बनाने का उद्देश्य यही है कि आप भी वृंदावन परिक्रमा के लिए आएं और यहाँ पर बने हुए मंदिरों और उनकी लीलाओं के बारे में जानें। परिक्रमा करते हुए ही आप गौ माता को चारा आदि भी खिला सकते हैं। परिक्रमा मार्ग पर आगे आते हैं श्रृंगार घाट, गोविंद घाट, चीर घाट, भ्रमर घाट, केसी घाट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और दर्शन करते हैं उनमें से कुछ स्थानों के। और अब हम पहुंच चुके हैं परिक्रमा मार्ग पर चीर घाट पर। ये वही स्थान है जहां पर जब गोपियों ने जल की मर्यादा का उल्लंघन किया था तो भगवान श्री कृष्ण ने उनको सबक सिखाने के लिए उनके वस्त्रों को कदम्ब के पेड़ पर छुपा दिया था। चीर घाट से एक रास्ता चला जाता है निधिवन और राधा रमन जी मंदिर के लिए। आप परिक्रमा करते हुए भी इन दोनों मंदिरों के दर्शन कर सकते हैं और वापस फिर परिक्रमा मार्ग पर ही आ जाते हैं। वैसे ब्रज के प्रसिद्ध त्योहार होली की शुरुआत वृंदावन में हो चुकी है। वृंदावन के सभी मंदिरों में इसको मनाया जा रहा है। राधा रमन जी मंदिर से ही आगे रास्ता चला जाता है श्री गोपेश्वर नाथ जी मंदिर, राधा गोपीनाथ जी मंदिर और रंग जी मंदिर के लिए। चलिए हम अपनी परिक्रमा को जारी रखते हैं चीर घाट से और आगे बढ़ते हैं भ्रमर घाट की ओर। यमुना जी के इन सभी घाटों पर आप बोटिंग भी कर सकते हैं और बोटिंग करते हुए आप दूसरे किनारे तक जा सकते हैं। बरसात के मौसम में यमुना जी का जलस्तर बढ़ जाता है और भ्रमर घाट से केसी घाट तक जाने का ये परिक्रमा मार्ग बंद हो जाता है। तब आप चीर घाट से निधिवन होते हुए राधा रमन मंदिर के रास्ते से केसी घाट तक आते हैं। यमुना जी के साथ साथ बना ये परिक्रमा मार्ग और यहाँ से यमुना जी का दृश्य बहुत ही सुंदर लगता है। अब हम पहुंच चुके हैं केसी घाट पर। ऐसा बताया जाता है कि यहाँ पर श्री कृष्ण जी ने केसी नामक राक्षस का वध किया था। इसे आरती घाट भी कहा जाता है और अब यहाँ पर तैयारी हो रही है संध्या आरती की। संध्या आरती गर्मियों में साढ़े छह बजे की जाती है। आरती के समय हर और केसी घाट पर भजनों की मधुर ध्वनि सुनाई देती है।
श्री वृंदावन धाम में परिक्रमा पूरा साल ही लगाई जाती है। अगर आप सुबह चार बजे के समय परिक्रमा लगाते हैं तो पूरे परिक्रमा मार्ग पर एक अलग ही सुंदरता दिखाई देती है और साथ में दर्शन होते हैं आपको बड़े बड़े दिव्य संत महात्माओं के इसी परिक्रमा मार्ग पर। श्री वृंदावन धाम परिक्रमा की सुंदरता को अगर आप महसूस करना चाहते हैं तो आपको इसे मन की आंखों से देखना होगा। जी हाँ, कुछ चीज़ों को यहाँ पर आपको नज़रअंदाज करना होगा। आज के समय में यहाँ पर प्रतिदिन दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं की संख्या इतनी बढ़ चुकी है कि कई स्थानों पर सफाई व्यवस्था को लेकर प्रशासन थोड़ा सा लाचार नजर आता है। तो हमें उन कमियों को नज़रअंदाज करते हुए Radha Krishna नाम जपते हुए श्रद्धा भाव से अपनी परिक्रमा को पूर्ण करना चाहिए। और अब हम पहुंच चुके हैं केसी घाट पर। यहाँ इन दुकानों पर बैठकर आप विश्राम कर सकते हैं और चाय नाश्ता ले सकते हैं। गर्मियों में बहुत से श्रद्धालु रात के समय में भी वृंदावन धाम की परिक्रमा को लगाते हैं। परिक्रमा मार्ग पर ये सामने है सुदामा कुटी आश्रम और अब हम आगे बढ़ते हैं श्री जगन्नाथ जी मंदिर और टटिया स्थान की ओर। यहाँ पर पैदल चलने के लिए पक्की सड़क के साथ साथ कच्चा रास्ता भी बना हुआ है और पेड़ों खंभों पर श्री राधा राधे राधे लिखा गया है। यह सामने है श्री जगन्नाथ जी मंदिर और इससे ठीक पहले है श्री जगन्नाथ जी रसोई, जहां पर सादा घर जैसा खाना बीस रुपए में आपको मिल जाता है। आगे चलकर आ जाता है देवरा बाबा घाट और उसके ठीक सामने है टटिया आश्रम। इस आश्रम की भी बहुत मान्यता है। परिक्रमा मार्ग पर अब हम कुछ गांव में से होकर निकलते हैं। पूरे परिक्रमा मार्ग पर आपको छोटे छोटे मंदिर मिलते रहेंगे और साथ में मिलेंगे कई सारे आश्रम जो कि भिन्न भिन्न संप्रदायों द्वारा चलाए जाते हैं। वृंदावन धाम परिक्रमा में बहुत ही आनंद मिलता है और अगर आप भी कुछ ऐसा आनंद महसूस कर रहे हैं तो इस ब्लॉग को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप कुछ अन्य जानकारी रखते हैं इस परिक्रमा के बारे में तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ऐसे ही और ब्लॉग्स देखने के लिए।
वृंदावन धाम की परिक्रमा नंगे पांव ही की जाती है और वैसे कहा भी जाता है कि आप परिक्रमा के लिए या दर्शन के लिए जब भी वृंदावन जाएं, जितने दिन भी वहां पर रहें, वहां पर सादा जीवन जीने की कोशिश करें, सुख सुविधाओं को थोड़ा दूर करने की कोशिश करें। वैसे यात्रियों की सुख सुविधाओं का ध्यान रखने के लिए यहाँ पर बहुत सारे छोटे बड़े होटल परिक्रमा मार्ग पर ही हैं। अब रात का समय हो चुका है और हम आगे बढ़ रहे हैं अटल्ला चुंगी की और अपने परिक्रमा मार्ग पर, और जल्दी ही हमारी परिक्रमा समाप्त होने वाली है। परिक्रमा मार्ग पर आगे बढ़ते हुए अब हम आ चुके हैं बाबा नीम करोरी समाधि स्थल और बाबा नीम करोरी आश्रम पर। ये स्थान अटल्ला चुंगी के आसपास का है और यहाँ पर रहने खाने पीने की बहुत सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। कई आश्रम और कई छोटे बड़े होटल इसी स्थान पर हैं और अधिकतर यात्री श्रद्धालु इन्हीं स्थानों पर रहना पसंद करते हैं। अब हम आ चुके हैं अटल्ला चुंगी पर। बाईं ओर का रास्ता मथुरा की ओर जाता है। मथुरा की यहाँ से दूरी लगभग दस किलोमीटर है और दाईं ओर है रंगनाथ जी मंदिर। यहीं से आपको बस मिल जाती है मथुरा, बरसाना, गोवर्धन जी के लिए। और परिक्रमा मार्ग पर राधा कृष्णा नाम जपते हुए, अपने शरीर को कष्ट देते हुए इस तरीके से दंडवत परिक्रमा करने वाले कई भक्तों के दर्शन भी होते रहते हैं। अब हम पहुंच चुके हैं गौरी गोपाल जी गौशाला पर, जहां पर भी आप गौ माता की सेवा के लिए यथाशक्ति दान आदि कर सकते हैं। इस स्थान पर कई आश्रम हैं जिनमें रहने के लिए होटल जैसी सुविधाएं हैं और अगर आप अपने परिवार के साथ आते हैं तो आप इन स्थानों पर भी रह सकते हैं। अब हम अपनी परिक्रमा के अंतिम पड़ाव पर आ चुके हैं और सामने है गौरी गोपाल वृद्धाश्रम और उसी के साथ में है गौरी गोपाल आश्रम, जहां पर रहने के लिए और मुफ्त खाने की सुविधाएं भी मिल जाती हैं। गौरी गोपाल आश्रम श्री अनिरुद्ध आचार्य जी द्वारा चलाया जाता है, जो कि एक कथावाचक हैं। और ये है गौरी गोपाल आश्रम का वह स्थान जहां पर प्रतिदिन कई जरूरतमंदों को भोजन कराया जाता है। आपको श्री वृंदावन धाम परिक्रमा का ये व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और आने वाले समय में ऐसे ही अन्य व्लॉग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।
और अब हम आ चुके हैं चैतन्य महाप्रभु मार्ग पर रमणरेती पुलिस चौकी के पास, जहां से दिन में हमने अपनी परिक्रमा शुरू की थी। चलिए मिलते हैं अपने अगले किसी व्लॉग में, तब तक अपना ध्यान रखें। राधे राधे।